हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम तीसरी कक्षा की Hindi की पाठ्यपुस्तक का पाठ दो sajhe ki kheti में आने वाले बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। और एक और बात बच्चों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल online study hub को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो देखिए, आज हम शुरुआत करते हैं पाठ दो sajhe ki kheti में पहले प्रश्न से। पहला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, sajhe ki kheti पाठ में किन पक्षियों का नाम आया है? तो यहाँ ऑप्शन दे रखे हैं, चिड़िया और कबूतर का, चिड़िया और कोयल का, चिड़िया और कौवे का, या कौवे और कबूतर का। तो बताओ बच्चों, कौन है इसमें? चिड़िया और कौवे का। ऑप्शन कौन सा है? ग ऑप्शन आएगा। और ग ऑप्शन क्या है अब देखते हैं हम, बिल्कुल सही है क्या हमारा? अब देखिए, वेरी गुड, सही है, चिड़िया और कौवे का। इसी तरह से अब सेकंड क्वेश्चन है, चिड़िया कैसी थी? तो बताओ बच्चों, चिड़िया कैसी थी? मेहनती और भोली भाली थी, आलसी थी, कामचोर थी या चालाक? कैसी थी बताओ शाबाश? मेहनती और भोली भाली, वेरी गुड। ऑप्शन कौन सा आया? क ऑप्शन आ जाएगा। अब देखते हैं हमारा क्या ऑप्शन ठीक है क्या? हाँ, बिल्कुल सही है। अब थर्ड क्वेश्चन देखिए, चिड़िया ने अपने घोंसले में क्या क्या जमा किया? क्या क्या जमा किया था? कतरने, धागे और सुतलियाँ, उपरोक्त सभी या केवल ख यानी कि धागे और सुतलियाँ। क्या क्या किया था बताओ बच्चों? हम्म, उपरोक्त दोनों ही किए थे, है ना? तो ऑप्शन क्या आएगा? हम्म, बताओ शाबाश। ऑप्शन आएगा हमारा ग, उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दिन उसी पेड़ पर कौन आ बैठा? कौन आ बैठा था? उल्लू आया, कोयल, कबूतर या कौवा? कौन आया था बच्चों? हाँ, कौवा आया था। वेरी गुड। ऑप्शन क्या है फिर? ऑप्शन है हमारा घ। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब यहाँ पर कि कौवा बहुत था। कौवा क्या था बच्चों? अच्छा था, गंदा था, चालाक था या मेहनती था? क्या था? हम्म, मेहनती था क्या? नहीं। कैसा था?
कौवा बड़ा चालाक था। ऑप्शन क्या आएगा? ऑप्शन आएगा हमारा ग। तो देखिए अब हम चेक करके देखते हैं सही है क्या। वेरी गुड, ये तो बिल्कुल सही है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि कौवे ने चिड़िया से क्या करने को कहा? क्या करने को कहा था? घोंसला बनाने को, दूसरे पेड़ पर जाने को, उड़ने को या खेती करने को? क्या कहा था बच्चों? कौवे ने चिड़िया को खेती करने के लिए कहा था कि आओ अब हम मिलकर खेती करते हैं। तो ऑप्शन क्या आएगा हमारा? घ ऑप्शन आ जाएगा। देखें क्या सही है क्या? ये देखो बिल्कुल सही है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश का मौसम बीत गया। कौन सा मौसम बीत गया था? सर्दी का, बारिश का, गर्मी का या पतझड़ का? तो बच्चों गर्मी का जो मौसम था वो बीत गया था। ऑप्शन क्या आएगा? ग ऑप्शन आ जाएगा। अब इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेत में किसकी बिजाई की गई? चना बोया गया, सरसों, गेहूं या बाजरा? ऑप्शन आएगा घ बाजरा, यानी खेत में बाजरे की जो है वो बिजाई की गई थी। बाजरा एक है, एक डैश है। क्या है? एक फल है, अनाज है, दाल है या मसाला है? तो बच्चों बताओ बच्चों, बाजरा क्या है? बाजरा एक अनाज है। ऑप्शन क्या आएगा बताओ शाबाश? ऑप्शन आएगा ख। तो देखें ठीक है क्या? हम्म, वेरी गुड, ये बिल्कुल सही आंसर है। अब देखिए टेंथ क्वेश्चन है यहाँ पर, चिड़िया के बुलाने पर कौवे ने क्या कहा? क्या कहा था जब चिड़िया कौवे को बुलाने के लिए आई थी काम करने के लिए? तो देखिए, तू चल मैं आता हूँ, या पहले मैं जाऊँगा तू बाद में, या फिर उसने कहा कि हम दोनों साथ चलेंगे, या उसने ये कह दिया कि मैं नहीं आता। क्या कहा था बताओ? हम्म, हाँ, चिड़िया के बुलाने पर कौवे ने कहा था कि तू चल मैं आता हूँ। ऑप्शन क्या आएगा बताओ? ऑप्शन है यहाँ पर क ऑप्शन जो है वो आएगा। धीरे धीरे बाजरे के डैश निकल आए। क्या निकल आए थे? पंख, बाली, बीज या सिरटे? क्या निकले थे बताओ? हम्म, गेहूं की बाली होती है बच्चों, है ना? गेहूं पे निकलती है बाली तो। और बाजरे के क्या होते हैं? बाजरे के सिरटे होते हैं। तो ऑप्शन क्या आएगा? ऑप्शन आएगा हमारा घ सिरटे। चिड़िया ने अकेले क्या क्या किया? क्या क्या किया था बताओ? केवल बिजाई की थी, केवल बिजाई और लावणी की थी, या केवल लावणी और मढ़ाई की थी, या हल चलाना, बीज बोना, लावणी करना, मढ़ाई सब किया था? क्या किया था बताओ?
चिड़िया ने अकेले ही बच्चों सब काम किया था, यानी कि हल भी चलाया था, बीज भी बोया था, फिर लामनी भी की थी, मढ़ाई भी की थी, तो सभी काम जो है वो चिड़िया ने अकेले ही किए थे। तो ऑप्शन क्या आएगा हमारा यहाँ पर? ऑप्शन आएगा यहाँ पर घ, और घ ऑप्शन क्या है? हल चलाना, बीज बोना, लामनी और मढ़ाई सब। बंटवारे में कौवे ने कौन सी ढेरी चुनी? कौन सी ढेरी चुनी थी बच्चों? बाजरे की, बबूले की, भूसे की या दोनों ही? हम्म कौन सी ढेरी चुनी थी पता है ना? पाठ को अच्छी तरह से पढ़ा है ना? हाँ, बबूले की। वेरी गुड। और ऑप्शन कौन सा है बबूले की में? हम्म ख ऑप्शन आ जाएगा। किसकी खिचड़ी खाकर फूल फूल कोठी हो जाए? तो बताओ बच्चों, चावल की, मूंग की, बाजरे की या गेहूं की? फूल फूल कोठी हो जाए, बताओ किसकी खिचड़ी खाकर? बाजरे की खिचड़ी खाकर, है ना? हम्म वेरी गुड। ऑप्शन बताओ फिर ये कौन सा है? ऑप्शन है ये ग, बाजरे की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सांझ। सांझ का मतलब है शाम। शाम को चिड़िया ने बाजरे का क्या बनाया? क्या बनाया था? खिचड़ी बनाई थी, राबड़ी बनाई थी, रोटी या खिचड़ी और राबड़ी दोनों ही बनाई? क्या बनाया था शाम को? चिड़िया ने बाजरे की राबड़ी बनाई थी, है ना? ऑप्शन क्या है ये? ऑप्शन है ख, राबड़ी। बाजरे की राबड़ी कैसी लगी? खट्टी लगी, मीठी लगी, कसैली लगी या तीखी लगी? हाँ, जल्दी से बताओ बच्चों। हम्म पता है आपको? हाँ, पता है तो बताओ। हम्म कैसी लगी? मीठी लगी थी, है ना? तो ऑप्शन कौन सा है यहाँ पर? ऑप्शन है ख, मीठी। अब एक और भी क्वेश्चन है यहाँ पर कि राबड़ी को किस किस ने खाया? हम्म हाँ, तो बताओ बच्चों, किस किस ने खाया था? चिड़िया ने, चिड़िया और कौवे ने, चिड़िया और उसके बच्चों ने या कौवे और चिड़िया के बच्चों ने? किसे खाया था बताओ? हाँ, ऑप्शन है हमारा यहाँ पर ग, चिड़िया और उसके बच्चों ने खाया था, है ना? अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिड़िया के खेत चुनने से लेकर फसल पकने तक के कामों को क्रमानुसार लगाएं तो इस प्रकार होगा। देखो, पहले एक दे रखा है क, हल चलाना, बीज बोना, लावणी और मढ़ाई। और ख में दे रखा है हल चलाना, फिर बीज बोना, फिर मढ़ाई और उसके बाद लामणी। और ग में दे रखा है पहले बीज बोते हैं, फिर हल चलाते हैं, फिर मढ़ाई और फिर लामणी। तो बताइए, हम्म ऑप्शन कौन सा आना चाहिए? ऑप्शन यहाँ पर बच्चों आना चाहिए ख। सबसे पहले हल चलाया जाता है ताकि मिट्टी को बीज बोने के लायक बनाया जा सके और उसके बाद बीज बोया जाता है, फिर मढ़ाई की जाती है और लास्ट में लामणी की जाती है। लामणी क्या होता है पता है? तैयार फसल जो होती है उसको काटते हैं, उसी को लामणी बोलते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन कौन सा होगा बताओ? ऑप्शन होगा हमारा हम्म सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आएगा, केवल ख। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गलत युग्म छाटो। यहाँ हमें गलत जो युग्म है जोड़ा यानी कि वो छाटना है। पहला जोड़ा है बिजाई मीन्स बीज बोना, ये तो बिल्कुल सही है, बिजाई का मतलब बीज बोना होता है। ख ऑप्शन दे रखा है सिरटे यानी कि बाजरे का दानेदार हिस्सा, तो हाँ बच्चों सिरटे जो है बाजरे के दानेदार हिस्से को ही सिरटे बोलते हैं। ग ऑप्शन है कि लामणी, अनाज और भूसा अलग अलग करना, इसको लामणी बोलते हैं। तो नहीं, ये तो गलत युग्म है बच्चों। लामणी जो है वो जब फसल पककर तैयार हो जाती है और उसको जब काटने जाते हैं तो उसको लामणी बोलते हैं कि फसल हम लामणी करने जा रहे हैं यानी कि फसल को काटने जा रहे हैं। और घ दे रखा है बबूला यानी बाजरे का भूसा, तो ये भी बिल्कुल सही है। बबूला जो होता है वो बाजरे के भूसे को ही बबूला बोलते हैं। तो ऑप्शन कौन सा आया हमारा यहाँ पर? हम्म बताओ। ऑप्शन हमारा आया यहाँ पर ग, यानी कि केवल ग ही इसमें ऑप्शन आएगा। तो बच्चों आज तो इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए और नया चैप्टर, उसमें आने वाले आपके लिए MCQs यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्नों को लेकर आऊँगी और उनको भी इसी तरह से सोल्व करना सिखाऊंगी। तो बच्चों फिर मिलते हैं हम नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।